How to fix OnePlus 3T Bluetooth problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आपको ब्लूटूथ के इशू आ रहा है, ब्लूटूथ के प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। मैं आपको बताऊंगा दोस्तों यहाँ पे कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं अपने डिवाइस में। कई बार दोस्तों क्या होता है, यहाँ पे ब्लूटूथ हम जब कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं तो कनेक्ट नहीं हो पाते, पेयर नहीं कर पाते, ठीक है। तो कई सारे प्रॉब्लम्स होते हैं ब्लूटूथ के रिगार्डिंग पर। तो आप इस वीडियो को देखें, जो भी सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा उसको फॉलो करना है एंड आपका जो ब्लूटूथ इशू है, ब्लूटूथ का जो प्रॉब्लम है वो आप सॉल्व कर पाओगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको ब्लूटूथ प्रॉब्लम हो रहा है तो उसको फिक्स करने के लिए दोस्तों आप सबसे पहले तो मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, ब्लूटूथ को रिकनेक्ट करने की कोशिश करें। फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आप यहाँ पे ब्लूटूथ के कुछ सेटिंग्स वगैरह चेक करके देख सकते हैं, ठीक है। इस तरीके का कुछ यहाँ पे सेटिंग्स होगा, files receive via Bluetooth, pair new device, इन सब का ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों कई बार जो है इससे भी काम नहीं बनते, ठीक है, सेटिंग से। तो आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, आपको जाना है सिस्टम पर, उसके बाद रीसेट पर क्लिक करना है, रीसेट ऑप्शन, उसके बाद reset WiFi and mobile Bluetooth पर क्लिक कर देना है। उसके बाद रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड देना है और रीसेट कर देना है। इससे आपका ब्लूटूथ सेटिंग रीसेट हो जाएगा। उसके बाद थोड़ा ऊपर में जाइए, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन को ओपन कीजिए, सी ऑल ऐप पर क्लिक करें। यहाँ पे दोस्तों ब्लूटूथ का ऑप्शन जो है सर्च कीजिए, थ्री डॉट्स में क्लिक कीजिए, शो सिस्टम पर क्लिक कीजिए और आपको ब्लूटूथ ऑप्शन नीचे सर्च करके आना है, ठीक है। तो ब्लूटूथ पर जाए और यहाँ पे दोस्तों ओके दो ऑप्शन है, तो दोनों ही ऑप्शन को आप स्टोरेज पर जाके इसका डेटा को क्लियर कर दें, ठीक है। दोनों ही ऑप्शन का जो डेटा है उसको क्लियर कर दें स्टोरेज पर जाके। तो ये करने के बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करें, दोबारा से ब्लूटूथ कनेक्शन देने की कोशिश कीजिए, आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बाय एनी चांस अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो आप मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट कर लीजिए। कैसे करना है, पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करना है, पावर ऑफ में दो सेकेंड टैप करके रखना है, ओके पर क्लिक कर देना है और आपके मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा। उसके बाद दोबारा से यूज़ कीजिए ब्लूटूथ को, प्रॉब्लम सॉल्व, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने ब्लूटूथ प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। साथ ही साथ मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो सेटिंग जाके सिस्टम पर ओपन कीजिए और सिस्टम अपडेट पर जाके सिस्टम को चेक कीजिए और जाके अपडेट कर लीजिए, अपना मोबाइल सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बाई एनी चांस सारे प्रॉब्लम आई मीन सारे सॉल्यूशन करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो फिर क्या कर सकते हैं, सिस्टम पर जाएँ, सेटिंग पर क्लिक करें, ठीक है, रीसेट ऑप्शन पे क्लिक करें और आपको इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करके आपको मोबाइल डेटा इरेज कर देना है। उसके बाद आप प्रॉब्लम सॉल्व कर पाओगे। तो सारे जो सॉल्यूशन मैंने आपको बताया आपको by step by step follow करना है, ठीक है। अगर आप डायरेक्टली रीसेट करने की कोशिश कर रहे हैं तो ऐसा मत कीजिए, क्योंकि दोस्तों रीसेट करने से मोबाइल का जो डेटा है वो क्लियर हो जाएगा। तो वो करने से पहले दोस्तों आप सबसे पहले सॉल्यूशंस को फॉलो कीजिए, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप। तो अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो लास्ट में आप मोबाइल को रीसेट करके इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.